तो आएए जो है हम लोग देखेगा तो आप लोग स्वस्त रहिए मस्त रहिए और जो है घर पे पढ़िए अब तो ठंडी आए गई है ठीक है तो इसलिए आप अपना ध्यान भी देखेंगे और गार्जेन का तो आप अपना ध्यान देगे गार्जेन का भी साथ साथ ध्यान तो आप पढ़िए और ठीक है तो देखिए हम लोग जो प्रॉपर्टी क्या पढ़ने वाले हैं मेकैनिकल प्रॉपर्टी अब सॉलिड मेकैनिकल प्रॉपर्टी अब सॉलिड हम लोग पढ़ना है तो मेकैनिकल प्रॉपर्टी अब सॉलिड में हमने जो है अब आगे हम लोग को पढ़ना है इस्ट्रेश एंड इस्ट्रेश पढ़ना है ठीक है तो देखिए इस्ट्रेश क्या होता है वैसे अगर एकार्डिंग तो हम लोग हुक्सला जाएं ठीक है हुक्सला की बात करते हैं अगर तो इसमें क्या होता है इस्ट्रेस डारेक्ली प्रपोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर् और अगर मार्डलस आफ मार्डलस आफ दीजी डिटी की बात करें अगर अगर दीजी डिटी की बात करते हैं तो इसमें होता है क्या इस्ट्रेस डारेक्ली प्रपोर्शनल टू इस्ट्रेन तो हुक्सला में जो होता है एक्स्टेंशन इस डारेक्ली प्रपोर्शनल टू लोड अप्लाई और अगर मार्डलस आफ रिजी डिटी की बात करें तो इसमें होता है इस्ट्रेस डारेक्ली प्रपोर्शनल टू stress अगर इसको हम लोग हटा देते हैं तो e आ जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं e क्या है constant है e को बोलते है modulus of elasticity क्या बोलते है e is equivalent होगा राजायागा stress upon strain आयाता है और इसे को बोलते है modulus of elasticity क्या होता है modulus up elasticity इसका मतलब है की जो e की value है की जो e क्या है modulus of elasticity को मतलब बोलते है in Region में 까द कि उसको मिलसं किया accept की अप्य second है तो 3 होते हैं इसलिए modulus of elasticity को की होगी तो 3 wipes की होती है तो है सोज में देख लीजेे तो हम इसको ए्रेज करते हुए देखिए तो तो मार्डलिस आप इलास्टीChty का जो टाइप होता है देखिए अब हम लोग को पढ़ना है क्या मार्डलस आप इलास्टीChty में थ्री टाइप का होगा पहला होता है यंग मार्डलस दूसरा होता है bulk modulus और थर्ड होता है हमारा shear modulus और shear का एक और नाम होता है जिसको बहते हैं tangential तो क्या है यंग modulus पढ़ना bulk modulus पढ़ना shear modulus पढ़ना ठीक है तो यंग modulus क्या है यहीं से बताते हैं यंग modulus को किसे डिनोट करते हैं हम लोग y से डिनोट करते हैं तो यंग modulus का मतलब क्या होता है तो यंग modulus का मतलब है stress या क्या होगे normal normal stress upon क्या होगा normal stress upon normal stress होगा और क्या होगा change strain में क्या लिखेंगे change in length या नार्मल इस्ट्रेस अगर वैसे फामला के भीना लिखेंगे नार्मल इस्ट्रेस अपान लांगिट्यूडनल लांगिट्यूडनल इस्ट्रेन होगा पहले अगर ऐसे लिखेंगे क्या लिखेंगे normal stress upon longitudinal strain अब लिखेंगे normal normal stress upon longitudinal strain को लिखेंगे change in length change in length और अपान क्या होगा original length original length तो क्या होगा नार्मल स्ट्रेस अपान चेंज इन लेंथ अपान जो है यहाँ मैं इसको इरेच करता हूँ ठीक है तो कितना होगा नार्मल स्ट्रेस और चेंज इन लेंथ अपान वरिजनल है अब देखिएगा नार्मल स्ट्रेस को हम लोग फोर्स अपान area बोलेंगे और change in length को मान लिए हमने जो length change हो इसको delial मान लिया और original length हमारी कित्ती अगर EL होगी जैसे आपको figure समझा दो तो जैसे मान लिए क्या है कोई यहाँ पर wire है ऐसे करके इस wire को हम लोग क्या करते हैं यहाँ से force लगा के हम लोग क्या करते हैं इसकी wire की length ऐसे बढ़ जाएगी इतनी length यह बढ़ गए इसी को delial नाम दिया गया और original length इसका EL है तो देखे कि इसका force लगाए तो इसका इतना length बढ़ गया उसी को बोलेंगे force per unit area हो गया तो area क्या होगा यह area यहाँ पे हो गया फोर्स यह तो फोर्स जब per unit area या नार्मल इस्ट्रेस लगाएंगे force per unit area पे तो जो होगा वो change किसमे होगा length में change होगा पर बरज्ज़ मतलब dimension जो change होगा उसको longitudinal strength बोलेंगे तो longitudinal strength को कैसे लिखेंगे change in length upon initial length तो changing length कितना होगा हमारा देलल और initial हो जाएगा इसको और स्वाल पर लेंगे तो f होगा upon a और यह होगा l upon देलल तो आपने देखा तो इस तरीके का हमारा जो है यह formula young modulus का formula आ जाएगा ठीक है अगर इसी में हम लोग यह मान लें कि जो force लगेगा वो क्या होगा load जैसे force की value क्या होगे load होगा तो mg होगा तो अगर हम इसी को force को लिख दे mg लिख दे हाँ पर mass into gravitation और area की जागर cross sectional है तो pi r square लग दे जैसे यहाँ पर area यहाँ क्या लिख सकते हैं pi r square अगर इसको pi r square लिख देंगे तो यहाँ पर l upon देलल इस तरीके से लिखेंगे तो आ fine अगर young modelers का करना होगा तो आप बताएंगे the ratio of normal stress upon longitudinal strain is known as young modelers अब बताएंगे let let us consider a wire hang when it is a digit support and second is freely and a force app a load is apply on another in then it extend at length कितना होगा डेलल ठीक है यहाँ यहाँ पर क्या होगा डेलल क्या होगा increase then by the definition of young modelers by the definition of modelers आप क्या होगा elasticity आप पर होगा normal stress one longitudinal stress और बारी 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 value रखते चले जाएंगे तो आपने देखा solve हो क्या पर EMG एक तुआ जाए एक एल अपन डेलल और या EMG एपन पाई या इसको एल अपन डेलल इस तरीके से आप देखें का आप कासानी से answer आ जाएगा ठीक है कोई दिक्कत नहीं